हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, बच्चों, आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं Physarum के बारे में, ठीक है? Physarum की कंप्लीट life cycle आज हम देखेंगे। Physarum क्या है हमारा? myxomycetes क्लास का मेंबर है, ओके? myxomycetes में कौन सी फंजाई इन्वॉल्व होती है? slime molds, जिनको हम बोलते हैं वॉकिंग फंजाई भी हम इनको बोलते हैं, okay? The member of class myxomycetes are commonly called true slime molds. Okay बच्चों, इनको हम क्या बोलते हैं? slime molds भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो कैसी होती है? फ्री लिविंग होती है और उनकी बॉडी जो प्लांट बॉडी होती है उसमें क्या होता है? ट्रू plasmodium प्रेजेंट होता है। ओके, और ये जनरली हमें कहाँ मिलते हैं? myxomycetes के जो मेंबर होते हैं, जो ट्रू slime molds होते हैं, जिनको हम वॉकिंग फंजाई भी बोलते हैं अपनी कॉमन लैंग्वेज में, वो हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? वो the members commonly occur on moist decaying wood and other substrate. हमें कहाँ पे भी देखने को मिलेंगे? वो डिकेइंग वुड में जनरली देखने को मिलेंगे। ओके, आ, तो पढ़ते हैं हम Physarum की life cycle. देखो, सबसे पहले हम किसी भी अगर फंगस की या किसी भी प्लांट में किसी की life cycle को अगर हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे उसका सिस्टमेटिक पोजीशन, उसका किंगडम क्या है, उसका डिवीज़न क्या है, then class, sub class, order and family. तो Physarum की हम life cycle पढ़ने जा रहे हैं। तो Physarum को का जो किंगडम है वो क्या है? माइकोटा है। डिवीज़न क्या है? Myxomycota, class myxomycetes, sub class Myxogastromycetidae, order Physarales, family Physaraceae. Okay, और जीनस हो गया हमारा Physarum. जो Physarum cinereum होता है वो क्या करता है? फॉर्म्स लार्ज bluish पैचेस। ठीक है, हमारे गार्डन में, सिटी लॉन में हम देखते हैं कि bluish bluish कलर के कोई पैचेस हमें दिख रहे हैं, तो वो हम उसको कैसे पहचान सकते हैं कि वो Physarum cinereum है। कि एक ही दिन में जो हमारा सिटी लॉन होता है वो कम्प्लीटली क्या हो जाता है, इन फंगस से भर सकता है एक ही रात में। इतनी जल्दी इनकी डिवाइडिंग कैपेसिटी होती है, क्योंकि ये ट्रू slime molds होते हैं, जल्दी जल्दी जैसे अमीबा आगे को बढ़ता है उसी तरीके से इनका जो plasmodium है वो क्या करता है, आगे ग्रो करता है। ओके, जो Physarum viride है और Physarum bivalve है और Physarum compressum है, Uh, these are some Physarum species which uh, have most widely distributed distribution. इनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, बहुत ज़्यादा है, यानी कि कॉमनली ये स्पीसीज हमें Physarum की देखने को मिलेगी। Physarum polycephalum, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कीजिए। Physarum polycephalum जो है वो किस लिए यूज़ किया गया, एक्सटेंसिवली है used for genetic, physiological and biochemical studies के लिए Physarum polycephalum को यूज़ किया गया। ओके बच्चों, Now see, अगर हम Physarum की life cycle देखें तो Physarum की life cycle टू phases में डिवाइडेड है, वेजिटेटिव फेज और Reproductive phase. जो वेजिटेटिव फेज होगी वो किससे रिप्रेजेंटेड होगी? Diploid plasmodium इस फेज से रिप्रेजेंटेड होगी, ठीक है। जो plasmodium होगा वो किस, कैसा होगा? डिप्लॉयड होगा। ओके बच्चों, और जो रिप्रोडक्टिव, अ, सेकेंड फेज जो है वो है Reproductive phase. तो सबसे पहले हम वेजिटेटिव फेज देखते हैं। वेजिटेटिव फेज को हम सोमैटिक फेज भी बोलते हैं। It is represented by free living irregularly shaped mass of slimy protoplasm with several diploid nuclei. This is called plasmodium. जो वेजिटेटिव फेज है वो किससे रिप्रेजेंटेड होता है? Plasmodium से। Plasmodium क्या है? फ्री लिविंग इरेगुलरली शेप्ड क्या है? मास है ऑफ slimy protoplasm, जिसमें क्या होंगी? सेवरल diploid nuclei क्या होंगी? प्रेजेंट होंगी। जो plasmodium होता है वो acellular है, ये याद रखना। Acellular स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, acellular है and feeds phagocytical, phagocytically on bacteria, fungal cells and etcetera. जो plasmodium होता है वो कैसा होगा? Acellular होगा और किस पे फीड करेगा? बैक्टीरिया और fungal cell पे फीड करेगा फेगोसाइटिकली। फेगोसाइटिकली मतलब जैसे अमीबा feeds करता है वैसे। ओके, acellular स्ट्रक्चर है मतलब एक ही सेल है, उसमें बहुत सारे सेल्स, अ, अदर, अ, सेल्स जो है वो प्रेजेंट है। यूनिसेलुलर और acellular में डिफरेंस है। ओके बच्चों, यूनिसेलुलर में सिर्फ एक सेल प्रेजेंट होगा और एक ही उसमें जो सेल का जो न्यूक्लियस है एक ही प्रेजेंट होगा, बट acellular मतलब वहाँ पे कोई ऐसे सेल का डिवीज़न नहीं है, वो एक ही कंपार्टमेंट के अंदर बहुत सारी सेल्स क्या होंगी, प्रेजेंट होंगी, उसको हम बोलते हैं acellular. Okay, now see, जो, अ, प्ला-, Physarum का जो plasmodium होता है वो किस तरीके का होता है? Phaneroplasmodium. किस तरीके का होता है बच्चों? Phaneroplasmodium type का होता है। Phaneroplasmodium का मतलब क्या होता है? जब प्लाज्मोडिया इंक्रीज करता है, अ, अपने साइज़ में, ओके, जब प्लाज्मोडिया को favourable condition मिलेगी और वो क्या करेगा, अपने साइज़ में इंक्रीज करेगा, तो वो क्या बनाता है, एक फैन शेप स्ट्रक्चर बना लेता है, जिसको हम बोलते हैं phaneroplasmodium. ओके बच्चों, नाउ सी, जब favourable condition आएगी, ठीक है, अंडर favourable condition जो ये phaneroplasmodium है हमारा वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, fruiting body में कन्वर्ट हो जाएगा और स्पोरुलेशन स्टार्ट कर देंगे, यानी कि spores उसमें से क्या हो जाएंगे, रिलीज होने स्टार्ट कर देंगे। तो phaneroplasmodium in favourable condition converted into fruiting body and start sporulation. Favourable condition में क्या होगा, phaneroplasmodium जो होगा, जो फैन शेप का plasmodium होता है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, अ, fruiting body में कन्वर्ट हो जाएगा और क्या करने लग जाएगा, spores को रिलीज करना क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा। ओके, Now see, जैसे ही phaneroplasmodium जो हमारा था, फैन शेप plasmodium, वो favourable condition में किस में कन्वर्ट हो रहा था, fruiting body में कन्वर्ट हो रहा था। तो उसी टाइम से हमारी कौन सी फेज स्टार्ट हो जाएगी, Reproductive phase. ठीक है, जब तक phaneroplasmodium की स्टेज थी तब तक वो थी वेजिटेटिव फेज। जैसे ही phaneroplasmodium किस में कन्वर्ट हो जाएगा, fruiting body में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वहाँ से कौन सी फेज स्टार्ट हो जाती है Physarum में, Reproductive phase. Okay, The entire plasmodium is converted in fruiting body is called sporophore or sporangium. जब कम एंटायर plasmodium किस में कन्वर्ट हो जाएगा, fruiting body में कन्वर्ट हो जाएगा, उस पूरी fruiting body को हम क्या बोलते हैं, sporophore और sporangium. Okay, numerous tiny rounded spores occur in a mature sporangium that remain closely packed in between the fine tube-like structure consisting the capitulum. जब ये जो sporangium है उसके अंदर क्या बनेंगे, spores बनेंगे। ओके, क्या बनेंगे उनके अंदर, राउंडेड spores बनेंगे, और वो spores किसके अंदर क्लोजली पैक्ड होंगे, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम बोलते हैं कैपिटलम। अभी मैं आपको इसका स्ट्रक्चर दिखाऊंगी तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो जो spores होते हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं किसमें, कैपिटलम में। ठीक है, ये याद रखना। और ये कैपिटलम जो होता है ये क्या होता है, वेन लाइक स्ट्रक्चर हमें दिखता है या ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, ये कैपिटलम की ट्यूब्स जो होती हैं वो सिंपल भी हो सकती है, ब्रांच्ड भी हो सकती हैं। ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में डिफरेंट डिफरेंट तरीके का हमें कैपिटलम देखने को मिलेगा। और ये जो कैपिटलम है ये किसकी तरह सर्व करता है, it serve as endoskeleton. Tube like structure है तो ये क्या करेगा, एक endoskeleton की तरह एक्ट करेगा, जो क्या प्रोवाइड करेगा, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा to the delicate sporangium. Okay, next ये किसकी तरह एक्ट करेगा, it also act as a conducting system. Conducting system की तरह भी ये एक्ट करेगा। और क्या है, और किस में हेल्प करेगा, in the dispersal of spores. ठीक है, कैपिटलम के तीन फंक्शन हो गए कि वो किसकी तरह एक्ट कर रहा है, endoskeleton की तरह एक्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रहा है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है डेलिकेट sporangium को। नेक्स्ट क्या हो गया कि वो conducting system की तरह भी एक्ट कर रहा है। एंड नेक्स्ट क्या हो गया कि वो spores dispersal में क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। Okay, now see on favourable condition spores germinate. देखो अब क्या होगा, जो हमारा sporangium था उसके अंदर कैपिटलम में हमारे क्या थे, spores क्या थे, टाइटली फिट थे। अब जैसे ही spores मैच्योर हो जाएंगे वो क्या होंगे, बाहर रिलीज होंगे, एनवायरनमेंट में रिलीज होंगे। ठीक है, एयर की हेल्प से या फिर किसी इंसेक्ट की हेल्प से या कोई रेन ड्रॉप की हेल्प से या किसी एनिमल के हेल्प से वो क्या होंगे, अपनी sporangium जो अपना जो बॉडी है, fruiting body है, उससे क्या होंगे, वो बाहर रिलीज होंगे। ओके, जो बाहर जो spores रिलीज होंगे तो वो spores कैसे होते हैं, वो spores होते हैं हैप्लॉइड होते हैं। ओके बच्चों, spores हमेशा क्या होंगे, हैप्लॉइड होंगे और यूनिसेलुलर होंगे। और जो Physarum के जो spores होते हैं वो बहुत ब्यूटीफुल होते हैं। ठीक है, वे स्पाइन्स उनमें प्रेजेंट होते हैं और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं। जब जो ये जो spores बाहर जैसे ही रिलीज़ होंगे, अगर favourable condition होती है, ठीक है, spores को अगर favourable condition मिलती है, on favourable condition spore germinate by cracking the spore wall. Spore क्या करेंगे, जर्मिनेट करेंगे। कैसे जर्मिनेट करेंगे, जो उनकी स्पोर वॉल है उसको क्या करेंगे, क्रैक करके वो क्या होंगे, अपना सारा अंदर का मटेरियल बाहर निकाल के जर्म ट्यूब के फॉर्म में वो क्या करेंगे, जर्मिनेट होंगे। ओके, देखो आ, और जो स्पोर का जो कंटेंट होगा, ठीक है, जैसे स्पोर वॉल बर्स्ट हुई, जो स्पोर का अंदर का जो कंटेंट होगा वो क्या होगा, बाहर एस्केप होगा। और किस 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 फॉर्म में एस्केप होगा, स्पिंडल शेप स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं स्वार्म सेल्स या फिर मिक्स अमीबा, एक इरेगुलरली शेप का स्ट्रक्चर बनेगा और वो क्या होगा, एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएगा, उसको हम बोलते हैं स्वार्म सेल या फिर मिक्स अमीबा। ओके, फिर फिर ये मिक्स अमीबा किसकी तरह बिहेव करेंगे, एज अ गैमेट बिहेव करेंगे। और फिर दो मिक्स अमीबा अलग अलग पेरेंट्स से क्या होते हैं, फ्यूज़ होंगे आपस में और क्या बनाएंगे, एक डिप्लॉयड जाइगोट बनाएंगे। डिप्लॉयड जाइगोट बनने के बाद वो favourable condition में क्या होगा, एक मैच्योर Physarum की प्लांट बॉडी में डेवलप होगा। ओके, अब हम देखते हैं इसके life cycle. Now see the complete life cycle of Physarum. देखो Physarum की life cycle हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। This is the first point. ये क्या है हमारा मैच्योर plasmodium है। Physarum की जो life cycle कहाँ से स्टार्ट होती है, मैच्योर plasmodium से। ओके, हमें क्या दिखेगा, ये ऊपर की साइड, ठीक है, ऊपर की साइड हमें क्या देखने को मिलेगा, जो plasmodium है उसमें हमें देखने को मिलेगा लूज और थिक साइटोप्लाज्म। यहाँ पे क्या होगा, साइटोप्लाज्म क्या होगा, थोड़ा लूज होगा। ओके, और यहाँ पे साइटोप्लाज्म क्या होगा, थोड़ा डेंस होगा। इधर की एरिया पे नीचे की तरफ साइटोप्लाज्म क्या होगा, डेंस होगा, और ऊपर की तरफ साइटोप्लाज्म क्या होगा, लूजली अरेंज्ड होगा। ओके, ये क्या है हमारा मैच्योर Physarum की प्लाज्मोडियल बॉडी है। ठीक है, और ये जो हमें ये दिख रहे हैं ये क्या है, कैपिटलम है। अभी मैंने बताया था ना आपको, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होगा जो कि क्या करेगा, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा प्लांट बॉडी को। So this is capitulum and this is the complete mature plasmodial body of Physarum. Favourable condition पे जो मैच्योर प्लाज्मोडियल बॉडी है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, यंग fruiting बॉडीज में कन्वर्ट हो गई। ये दिख रही है आपको यंग fruiting बॉडीज। ये यंग fruiting बॉडीज में क्या होगा, मियोसिस के प्रोसेस अकर करेगी और हमें क्या मिलेंगे यहाँ पे, spores बनना स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, यंग fruiting बॉडी से ये मैच्योर fruiting बॉडी है जहाँ पे फ्रूटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है। ये आपको वॉल दिख रही है। ओके, ये वॉल बर्स्ट आउट होगी और इसमें से क्या रिलीज होंगे, spores रिलीज होंगे। देखो इसमें से क्या रिलीज हो रहे हैं, spores. Spores क्या होंगे, हैप्लॉइड होंगे। ओके, हैप्लॉइड एंड यूनिसेलुलर होंगे। फिर favourable condition में spores क्या होंगे, जर्मिनेट होंगे। This is the germinating spore. जब स्पोर जर्मिनेट हो रहे हैं, अपनी जो एक्साइन, एक्साइन जो वॉल है, बाहर की जो वॉल है उसको ब्रेक करके क्या हो रहा है, spores क्या हो रहे हैं, जर्मिनेट हो रहे हैं। तो इसके अंदर का जो जेली लाइक मटीरियल होता है ठीक है, प्लाज्मोडियल मटेरियल जो होगा वो क्या होगा, बाहर रिलीज आउट होगा, बाहर ऊज आउट होगा, और उसको हम क्या बोलते हैं, मिक्स अमीबा। वो क्या होता है, एक अमीबा लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो उसको हम बोलते हैं मिक्स अमीबा, इरेगुलर शेप का स्ट्रक्चर होता है। ओके, जो ये मिक्स अमीबा है ये क्या हो, डेवलप करेगा अपने अंदर, यूनी और बाय, ब्लाई, सॉरी, बाय फ्लैजिलेट जू spores बनाएगा। ठीक है, या इसमें जो फ्लैजिला प्रेजेंट होगा वो यूनी भी हो सकता है, यानी कि वन फ्लैजिलेटेड भी हो सकता है और बाय फ्लैजिलेटेड भी हो सकता है, टू फ्लैजिला भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो जब इनमें मिक्स अमीबा में फ्लैजिला डेवलप हो जाता है तो उनको हम बोलते हैं स्वामर्स या फिर जू spores. ओके, इन्होंने क्या डेवलप कर लिया, फ्लैजिला डेवलप कर लिया, तो इसीलिए इसको हमने क्या बोल दिया, स्वामर्स और जू spores. ओके, फिर अगर favourable condition इन्हें मिल रही है, इनको प्रॉपर अमाउंट में अपना फूड मटेरियल मिल रहा है, तो उसमें क्या, उस कंडीशन में ये क्या करेंगे, जू spores अपना जो फ्लैजिला है अगर इन स्विम करके अगर पर्टिकुलर प्लेस में ये पहुंच गए हैं अपनी फेवरेबल प्लेस पे जहाँ पे इन्हें सारी सब चीज़ मिल रही है, प्रॉपर फूड मिल रहा है, प्रॉपर मॉइस्चर मिल रहा है, तो वहाँ पे क्या करेंगे, ये अपना फ्लैजिला क्या करते हैं, लूज़ कर देते हैं। अब इन्हें कोई ज़रूरत नहीं है फ्लैजिला की। ओके, तो फ्लैजिला लूज़ करने के बाद क्या हो जाएगा, ये फिर से क्या बन जाते हैं, मिक्स अमीबा। फ्लैजिला लूज़ कर दिया तो मिक्स अमीबा, फ्लैजिला फिर से, फ्लैजिला अगर इनमें आ जाता है तो उनको हम बोलते हैं स्वामर्स और जू spores. फ्लैजिला लूज़ करने के बाद जो मिक्स अमीबा होता है ये किसकी तरह बिहेव करते हैं, गैमेट्स की तरह बिहेव करते हैं। अभी तक ये क्या है, हैप्लॉइड ही है, हैप्लॉइड स्पोर से ये जर्मिनेट हुए थे, तो ये इनका नंबर क्या है, हैप्लॉइड ही है, एन और एन। ओके, तो ये मिक्स अमीबा की तरह बिहेव करने के बाद ये क्या करते हैं, फ्यूज़न करते हैं, और फ्यूज़न करने के बाद ये क्या बनाते हैं, देखो फ्यूज़न ऑफ मिक्स अमीबा, दो मिक्स अमीबा का यहाँ पे क्या हो रहा है, फ्यूज़न हो रहा है, और फ्यूज़न के बाद ये क्या बनाते हैं, जाइगोट बनाते हैं, डिप्लॉइड स्टेज। ओके, क्या बनाते हैं ये, zygote, two N number of, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेल क्या हो जाएगा, टू एन हो जाएगा, डिप्लॉइड हो जाएगा। और डिप्लॉइड जाइगोट क्या करता है, फिर ग्रो करता है और किस में कन्वर्ट होगा, यंग plasmodium. देखो यंग plasmodium क्या होता है, ए सेलुलर होता है। ए सेलुलर मतलब इसके अंदर ए सेलुलर एंड डिप्लॉइड, ठीक है। ए सेलुलर मतलब एक ही सेल के अंदर बहुत सारे आ, आ, क्या है, न्यूक्लियाई प्रेजेंट हैं, बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होगा और अदर जितने भी सेल कंटेंट होता है वो प्रेजेंट होगा, लेकिन वो क्या होगा, सिर्फ एक सेल के अंदर प्रेजेंट होगा। और डिप्लॉइड है यानी कि टू एन नंबर ही इनमें प्रेजेंट है क्रोमोसोम्स का। और फिर ये क्या बनाएगा, यंग plasmodium मैच्योर plasmodium बनाएगा, और फिर से ये साइकिल क्या होगी, रिपीट होगी। तो देखो इसकी लाइफ, Physarum की life cycle में दो फेज होती है, डिप्लोफेज और हैप्लोफेज। हैप्लोफेज मीन्स जहाँ पे हैप्लॉइड life cycle चलेगी, ठीक है, जहाँ पे एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम या वाली life cycle चलेगी, और डिप्लोफेज यानी कि जहाँ पे टू एन जाइगोट से यंग फ्रूटिफिकेशन तक क्या है, डिप्लोफेज हो रही है, ठीक है। यहाँ भी two N two N two N two N number of chromosome, but जैसे ही फ्रूटिफिकेशन स्टार्ट हो रहा है उसके अंदर spores बनना स्टार्ट हो रहा है, तो वहाँ से क्या हो रही है, एन नंबर्स की, एन नंबर यानी कि हैप्लोफेज साइकिल स्टार्ट हो रही है। ओके, सो, ये था हमारा Physarum की life cycle. I hope आप सबको समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे, अ, वीडियो चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए। I will definitely try to make video on it. Okay, so till then bye bye, take care and thank you so much मेरी वीडियो को देखने के लिए।